हेलो फ्रेंड्स, जैसा एक यूजर ने मुझे कमेंट किया था कि सर रिलायंस जियो के बारे में बताइए, रिलायंस जियो के हार्डवेयर के बारे में बताइए, रिलायंस जियो में कनेक्टिविटी कैसे होती है। तो चलिए मैं फाइनली मैंने वीडियो आज बना लिया है और मैं इसको बारे में आज बताऊंगा। सिर्फ इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, हम लोग क्या हम लोग क्या क्या इसमें कनेक्टिविटी करते हैं, कौन कौन सा हार्डवेयर यूज करते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा फोर जी के बारे में, LTE system overview for Reliance Jio installation project, ठीक है, इसके बारे में बताऊंगा। और मैं थोड़ा सा यहाँ पे बता दिया हूँ कि इंस्टॉलेशन ऑफ टू जी जो eight fifty megahertz frequency band पे होता है, थ्री जी अठारह सौ पे चलता है, फोर जी तेईस सौ गीगाहर्ट्ज बैंड पे चलता है। ये सब जो है एंटीना जो है रिलायंस जियो के प्रोजेक्ट के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। फिर यहाँ पे है below is the detail description of the equipments use in Reliance Jio project for installation. In Reliance Jio installation project the LTE system consist of digital unit known as CDU, जिसको हम लोग सीडीयू बोलते हैं और उसको बीबीयू भी बोल सकते हैं, baseband unit, which is connected to backhaul switch. जो आपका सीडीयू जो है कनेक्टेड रहता है राउटर से, जिसको हम लोग बैकहोल बोलते हैं, backhaul switch. रेडियो remote unit, ये आरआरयू है आपका, ये भी आपका सीडीयू से कनेक्टेड रहता है, एंड जीपीएस एंटीना, ये भी आपका सीडीयू से ही कनेक्टेड रहता है। RF antenna is connected to RRU by RF jumper cable. आपका जो आरएफ एंटीना है, जिसको हम लोग जीएसएम एंटीना बोलते हैं, वो कनेक्टेड रहेगा आपका आरआरयू से आरएफ जंपर केबल के द्वारा। अब देखते हैं इसकी बेसिक कनेक्टिविटी क्या होता है सीडीयू से और आरआरयू से और आरएफ एंटीना एंटीना से, आई मीन जीएसएम एंटीना से। तो फर्स्ट नंबर है इसका जो कनेक्टिविटी है, the CDU is install in the rack inside the outdoor unit. मतलब जो भी में आपका आपका जो सीडीयू है, जो आप उसको बीबीयू भी बोल सकते हैं, वो आपको आउटडोर रैक रहता है जिसमें आपका पावर सभी रहता है, पावर प्लांट भी उसी में रहता है, तो आपको उसमें इंस्टॉल करना है, ठीक है, उसमें रैक दिया हुआ रहता है। The CDU is connected to backhaul switch through optic cable. आपका जो सीडीयू है वो राउटर से कनेक्टेड रहेगा आपका और ऑप्टिक केबल के केबल के द्वारा। यहाँ पे R J forty five cable या इथरनेट केबल की यूज नहीं किया जाता है रिलायंस जियो प्रोजेक्ट में, तो ये यूज करते हैं optic cable. Okay, GPS antenna install on the tower will be connected to CDU through GPS arrester with GPS cable. आपका जो जीपीएस एंटीना है वो आपका टावर भी, भी इंस्टॉल कर सकते हैं और मतलब ग्राउंड टावर का जो बॉटम रहता है, जो लेग रहता है, वहां पे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये ये सिर्फ ये ध्यान में रखना है कि जीपीएस के ऊपर में कुछ नहीं आना चाहिए, ठीक है, जीपीएस को स्काई देखना चाहिए, ठीक है। और ये जाके आपका सीडीयू में कनेक्टेड होगा जीपीएस केबल के द्वारा और उसके बीच में आपका एक जीपीएस अरेस्टर रहेगा, ठीक है, जिसको आपको ग्राउंडिंग भी करना है, वहां पे ग्राउंडिंग का ऑप्शन दिया हुआ रहता है।
आपका फोर्थ नंबर है RRU is connected to CDU through optic cable known as CPRI. जो आपका आरआरयू है वो कनेक्टेड रहेगा सीडीयू से, जिसको हम लोग ऑप्टिक केबल और या सीपरी केबल भी बोलते हैं, ठीक है। CDU, GPS arrester and RRU has to be grounded to grounding bar. मतलब आपका जो सीडीयू है और जीपीएस अरेस्टर है, आरआरयू है, ये ग्राउंडिंग बार से कनेक्टेड रहेगा। मतलब सभी को ग्राउंडिंग करना है। ग्राउंडिंग इसलिए करते हैं कि जो अगर कुछ पावर फ्लक्चुएशन होता है या पावर फॉल्ट होता है तो ग्राउंडिंग के ग्राउंडिंग ही रिसीव कर लेता है और जो हमारा जो हार्डवेयर है वो सेव रहता है, फॉल्टी नहीं जाता है। RF antenna is connected to RRU through RF jumper cable. आपका जो आरएफ एंटीना, जैसे मैंने मैंने आपको बताया कि जीएसएम एंटीना है जो कनेक्टेड रहेगा आपका आरआरयू से जंपर केबल के द्वारा। RF antenna will have four port, so four jumper will be use. आपका आरएफ एंटीना जो जीएसएम एंटीना है उसमें फोर पोर्ट रहेगा, एंटीना पोर्ट। आपका रेडियो में भी आपका फोर पोर्ट रहेगा, तो आपको चारों पोर्ट पे आपको कनेक्ट करना है जंपर केबल के द्वारा। There is one port in RF antenna to give electrical tilt and is connected to RRU by RET cable. आपको RET केबल भी कनेक्ट करना है RRU to GSM antenna, आपको रिमोटली Electrical टिल्ट कंट्रोल करने के लिए। Overview of CDU क्या है, आप इसी सीडीयू जो ये सीडीयू है आपका, ये मेन BTS है, आप इसको बीबी भी बोल सकते हैं। मेन आपका ये कंट्रोल कार्ड है, ठीक है। तो आप इसमें देख सकते हैं इस तरह का व्यू है, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी हाइट विड्थ डेप्थ दिया हुआ है। ये आपका टॉप व्यू है, ये आपका फ्रंट व्यू है, ये आपका रेयर व्यू है, ये आपका राइट व्यू है। यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे फैन लगा हुआ है, जो कूलिंग फैन लगा हुआ है जो आपको हीट को बाहर निकालता है। आप इस तरह के जो आप देख सकते हैं इस तरह का हार्डवेयर रहता है, इस तरह इस तरह का आपको सीपी केबल यहाँ पे कनेक्ट करना है, ठीक है। आपका मतलब 4G में आपको तीन शिफ्ट यूज करना है, 3G के, के लिए भी आपको तीन शिफ्ट केबल यूज करना है। अगर आप टू जी टू जी चला रहे हैं इस सीडीयू से तो उसके लिए आपको भी अलग से तीन शिफ्ट यूज करना है। मेरा कहने का मतलब है अगर two G three G four G चला रहे हैं तो आपको नाइन शिफ्ट केबल यूज करना है। अगर वन टेक्नोलॉजी चला रहे हैं 4G तो आपको तीन करना है, ठीक है। इस तरह से हम यूज करते हैं। और ये जो केबल देख रहे हैं, ये जो ऑप्टिक केबल है जो आपका, ये इसको हम बैकहॉल केबल भी बोल सकते हैं, ये आपका राउटर से कनेक्टेड है, ठीक है। ये जो है आपका राउटर से कनेक्टेड है और इसको भी ये जो है इसको ग्राउंडिंग देना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग पावर दिए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे देखिए ग्राउंडिंग दिया हुआ है, क्योंकि अगर आपको हार्डवेयर को बचाना है लाइटनिंग से या पावर फ्लक्चुएशन से तो आपको ग्राउंडिंग देना बहुत ही कंपलसरी है, ठीक है। Overview of आरआरयू को देखते हैं। ये आरआरयू एंटीना जो एलटी के लिए यूज किया जाता है रिलायंस जियो प्रोजेक्ट में, आप देख सकते हैं ये आपका इसमें टॉप व्यू दिया हुआ है, यहाँ पे लेफ्ट, यहाँ फ्रंट और ये राइट व्यू है, ये बॉटम व्यू है आपका। बॉटम व्यू में देख सकते हैं यहाँ पे फोर एंटीना पोर्ट है, वन टू थ्री, and four, ठीक है। ये आपका पावर केबल है, यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपका लिखा हुआ है आर एफ पोर्ट है आपका, क्रॉस फोर है लिखा आप यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप यहाँ पे आप काउंट कर सकते हैं वन टू थ्री फोर, ये चार पोर्ट है। डीसी पावर इसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे डीसी पावर अपना जो आपका जो पावर केबल यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। सिपरी जो सीडीयू में जाके कनेक्ट, कनेक्ट होगा, यहाँ पे आप सिपरी केबल कनेक्ट कर सकते हैं, और आर ए टी केबल यहाँ पे लगाकर आप जी एस एंटीना में कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये आपका ओवरव्यू हो गया जीपीएस एंटीना अरेस्टर का। जीपीएस एंटीना हम कैसे कनेक्ट करते हैं सीडीयू में, यहाँ पे आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, और यहाँ पे लिखा हुआ भी है the GPS antenna will be install on the tower, the GPS arrester will be one metre from the CDU. आपका जो ये जीपीएस अरेस्टर है यहाँ से वन मीटर का केबल यहाँ पे आपका ये होगा, और इसको ही ग्राउंडिंग आपको करना है, ठीक है। ये आपका जीपीएस एंटीना हो गया, ये आपका जीपीएस केबल हो गया, ठीक है। और आप यहाँ पे आपका जीपीएस यहाँ पे आपका कनेक्ट होगा, या जो आपका, अ, सीडीयू है इसमें जाके आपका कनेक्ट होगा। और ये चीज़ भी ध्यान में रखना है कि ये जो भी मतलब हार्डवेयर यूज किया जाता है ये सिर्फ रिलायंस जियो में आजकल यूज किया जा रहा है। हम-, मैंने अभी तक किसी भी ऑपरेटर में नहीं देखा है कि जो भी हार्डवेयर रिलायंस जियो में यूज किया जाता है वो, वो अदर ऑपरेटर यूज कर रहा है, मैंने तो नहीं देखा है। इसलिए मैं आपको रिलायंस जियो के बारे में बताया था कि आप रिलायंस जियो के बारे में जानें और इंटरव्यू दें, आप उसमें जॉब पा सकते हैं इस वीडियो को देखकर। और दोस्तों मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि ये टेक्निकल चैनल है और इससे आपको बहुत सा ज्ञान मिलने वाला है आपको, आ, टेक्निकल के रिलेटेड। तो आज के लिए इतना ही दोस्त, थैंक यू.